हेलो गाइस, गुड नाइट। और आज काफ़ी रात में वीडियो शूट हो रहा है और उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है आप लोगों का सपोर्ट जो यहाँ हमको दिख रहा था। आ, सच बताऊँ तो दोस्तों, जो लास्ट कुछ दिनों से जो व्यूज़ था, मैं आई वाज नॉट सेटिस्फाइंग कि मैं थोड़ा अपने ट्रैक से हटके पढ़ा रहा था और although it was not sufficient for me, like then after some students like you, uh, whoever it's, uh, the name is showing on the screen, uh, I really appreciate you guys, uh, for motivating me again. So I have again started the this BSc session. तो आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका एग्ज़ाम कब से है, क्योंकि I am actually, uh, not concerned about your university as of now. Uh, so मुझे उतना कुछ पता है नहीं, तो उम्मीद करते हैं कि आप लोग हमको बताएंगे, तो उस हिसाब से मैं आपके लिए, अ, तैयारी की वीडियोस ला दूंगा, ठीक है। और नॉट कंसर्न से मतलब ये था कि मुझे <clears throat> एक्टिवली नहीं पता है कि बिहार यूनिवर्सिटी का, अ, जो शेड्यूल है वो कैसे है, बट इतना ज़रूर पता है कि, अ, they use to late their session, right, कि उनका कुछ सेशन लेट होता है पाँच छः महीना या एक साल। अ, तो आप लोग बताइएगा कि मैंने सही बोला है या, अ, जो भी हो, you can correct me any time. तो चलिए अपना इक्वेशन जो है Cauchy–Riemann इक्वेशन, इसको हम लोग ना फ्रेंड्स सी आर इक्वेशन भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? सी आर इक्वेशन। इसको हम लोग सी आर इक्वेशन के नाम से भी जानते हैं, या Cauchy–Riemann बोले या सी आर बोले तो आपको एक ही समझना है, ठीक है। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो ये होता क्या है, तो ये क्या है हम लोग लिखेंगे the, the necessary condition, condition of a function of a, uh, चलो complex function to be a analytic function, ठीक है। सिंपली एक लाइन, मैं बहुत ज़्यादा जो है सो आपकी एलोबरेट नहीं करना चाहता हूँ चीज़ों को, बिकॉज कि अभी एग्जाम का टाइम है, we have to read and write to the point. Okay, so देखना ये है ना दोस्तों कि इसका मतलब क्या है। सिंपली ये, ये, ये लाइन तो आप लोग अपने भाषा में भी कितनी सारी डेफिनेशंस याद करोगे। सिंपली याद रखना, एग्जाम के लिए चीज़ों को समझो अपने मन में, और इतना एग्जाम दे के तो समझ में आ गया ही होगा कि we can write our own language, है ना। तो मैं अब हम क्या कर रहे हैं आपको कि वैसे ही लैंग्वेज में देने का प्रयास कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा आपको याद नहीं करना पड़े, हर चीज़ को याद करके आप एग्जाम पास नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Sometimes you have to understand, sometimes you have to right, uh, remember the things. Hmm? Okay, तो <clears throat> द तो सिंपली एक कोई भी एक कॉम्प्लेक्स फंक्शन को एक एनालिटिक फंक्शन बनने के लिए जो नेसेसरी कंडीशन है वही सी आर इक्वेशन कहलाता है, सिंपली दैट्स इट। ओके, तो एक कॉम्प्लेक्स फंक्शन क्या होगा, अगर मन है तो बीच में इसके बाद आप ये लिख सकते हैं, जैसे complex function let's say f z is equal to u of function x y iota v function x y, ठीक है। अब लिखेंगे यहाँ पे C R equation can be written as, क्या, क्या लिखेंगे भाई, d u by d x is equal to d v by d y. एक तो u और v में आपको इतना बार लिखना पड़ेगा कि वो लगेगा कभी-कभी कि u v और v जो है सो u है, ठीक है। तो d u by d y is equal to d v by d x, ठीक है। तो ये दोनों का दोनों both are, both are the C R equation, ये याद रखना, ठीक है। अगर शॉर्ट नोट में आए तो इतना हम लोग लिख के आगे बढ़ सकते हैं, है ना। और जब आपको पता है कि डिस्क्रिप्टिव में आएगा तो हम लोगों को पूरा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, है ना। तो चलिए फोटो को क्या किया जाएगा अब कि फोटो अगर उधर रहेगा तो जगह छेकेगा, इसको साइड कर देते हैं। हाँ चलिए आइए, एकदम हंसते खेलते सब हो जाएगा, एकदम टेंशन लेने का जरूरत नहीं है। बस आपका काम है सपोर्ट करते रहिए और हम आपके लिए हर संभव प्रयास करेंगे कि ऑफिस आपके लिए हम ये सब वीडियो लाएं, है ना। तो चलिए अब ये पूछिएगा कि भाई इस फंक्शन को एनालिटिक फंक्शन का क्या मतलब है, एनालिटिक का क्या मतलब होता है। देखो सिंपली एक बात समझिए, कोई भी फंक्शन जब अपने नाइबरहुड पॉइंट पर, ठीक है, डिफरेंशिएट हो तो वो क्या कहलाता है, एनालिटिक फंक्शन कहलाता है। मान लीजिए कि कोई पॉइंट, मान लीजिए कि कोई पॉइंट है टेन, कोई नंबर है टेन, ठीक है, उस पॉइंट पर कोई फंक्शन differentiable है कि नहीं, वो मतलब नेबरहुड, चलिए इसको हम एक एग्जांपल से समझते हैं। लेट्स से ये पॉइंट टेन है, इसका नाइबरहुड पॉइंट क्या होगा, टेन पॉइंट जीरो वन, और इससे पहले क्या हो सकता है नाइन पॉइंट नाइन नाइन, उससे थोड़ा सा और पहले क्या हो जाएगा नाइन पॉइंट नाइन एट। तो ये सब इसके नाइबरहुड पॉइंट है। तो कोई अगर फंक्शन एफ जेड है तो वो इस पॉइंट पर और इसके नाइबरहुड पॉइंट्स पर अगर differentiable है, then that function is known as the क्या, एनालिटिकल फंक्शन। तो ये सब चीज़ आपको लिखने का ये जरूरी नहीं है, बस समझाने के लिए कि ऐसा ना कि एनालिटिकल फंक्शन पता ही नहीं है और पूरा का पूरा चीज़ जो है सो बन गया। और हम उम्मीद है कि अगर आप लोग पार्ट टू पास वास करके आए हैं तो ये सब चीज़ तो जानते ही होंगे, है ना। भाई देखिए आपके लिए जग के जो है वीडियो बनाया जा रहा है, थोड़ा जो है सपोर्ट करते रहना है, है ना, तब तो मज़ा है। कमेंट अगर नहीं पढ़ते तो आ, so thank you so much guys कि वो रियली मोटिवेटिंग होता है कि अगर कहीं से कुछ अप्रिसिएशन मिले तो it's it's really good, really good. हम्म, चलिए अच्छा एक बात बताते हैं आपको, है ना। आप ये तो जानते होंगे ना कि आ, अरे यार क्या हो गया, तो कोई भी पॉइंट, कोई भी फंक्शन अपने नाइबरहुड पे, नाइबरहुड पॉइंट पे differentiable है कि नहीं, वो कैसे चेक होगा। तो चलिए F Z dash, F Z dash, F dash z मतलब जेड जो भी ऊपर में जो फंक्शन माने हैं उसका क्या limit where z tends to zero, क्या बोले टेन पॉइंट जीरो वन, तो क्या है हम है ना z tends to delta z tends to zero, मतलब कि एकदम nearly about near about point के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। Function of z plus del z minus function of z divided by del z, right. बात समझ में आ रही है आपको? तो ये फंक ये इसी का प्रयोग हम लोग को करना है और हमको ऊपर में पता चल गया है कि एफ जेड जो है वो क्या है, यू ऑफ एक्स वाई और I of v x y, ठीक है। तो हम लोग यहाँ से स्टार्ट करते हैं चीज़ों को, अब आराम आराम से देखिएगा, है ना, थोड़ा सा भी इधर उधर होगा गड़बड़ा जाएगा। हाँ सॉरी, चलिए तो अगर हम पहले अगर हम जेड को एक्स प्लस आयोटा वाई मान लेते हैं, ठीक है, बात समझ रहे हो। तो ये क्यों मान रहे हैं अभी हम आपको बताते हैं, मतलब ये समझाने के लिए कि ∆z ये सब करने से पहले इसको थोड़ा सा हम लोग जनरल टर्म में समझने का प्रयास करेंगे। तो बाबू f(z) क्या हो जाएगा, तो x के फंक्शन को हम लोग u मान लेते हैं और आयोटा y को हम लोग v मान लेते हैं, हाँ ठीक है। चलो, और ये आई मीन कि क्या है कि f ऑफ z जो है इसको itself u of x y plus iota v x y है ना, तो ये हम लोग जानते हैं, राइट। ये वाला तो अभी हम लोग ऊपर में लिखे ही हैं, अगर वो ऊपर वाला दोनों को नहीं मन है, ये दोनों लाइन अगर लिखने का नहीं मन है तो आप स्किप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ज़्यादा अगर कंफ्यूजन हो रहा है तो हम लोग आप लोग यहीं से डायरेक्ट चीज़ों को देखेंगे, है ना। चलो ठीक है। तो आप बात को यहाँ पे समझना है, है ना, कि जैसे देखो यार कि ये चीज़ें क्यों कभी-कभी जो है हम लोगों के लिए, अच्छा चलो छोड़ो, देखो जो फंक्शन है वो आपको ये समझ में आएगा, मैंने ऊपर में लिखा है यू और वी, एक आपका क्या है इमेजिनरी पार्ट है और एक रियल पार्ट है, तभी तो आयोटा आया है ना, है। चलो तो जेड को हम लोग क्या माने हैं, एक्स प्लस आयोटा वाई, तो एफ जेड इसी का ये क्या है फंक्शन है, राइट। तो इसको हम लोग यू ऑफ एक्स वाई लिए और वी ऑफ एक्स वाई लिए, ठीक है ना। चलो अगर हम लोग एक्स, तो इसका ∆z क्या होगा, ∆z बराबर क्या होगा, del x plus iota del y, है ना। डेल एक्स, तो अभी जो हम एक लाइन बोले यार इसको नहीं लिखने का, आ, तो ये, ये वाला के लिए बोल रहे थे बाबू, ठीक है। ये वाला पार्ट आप स्किप कर सकते हैं, ये इम्पोर्टेंट है, हाँ। और ये डिराइव कहाँ से हुआ है, इसी से हुआ है, ठीक है। तो डेल एक्स हो गया। अच्छा एक बात बताइएगा, अच्छा हम लोग ऐसा कर क्यों रहे हैं, क्योंकि हम लोगों को जेड जो फंक्शन है बाबू उसका हमको ∆z के साथ काम करना है, right, function of z plus del z, इसलिए हम लोगों को ∆z का वैल्यू चाहिए। यही इसके पीछे का सबसे बड़ा रीजन था। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि जेड प्लस ∆z का वैल्यू निकाल लेंगे। जेड क्या है, x plus iota y, del z क्या है, del x plus iota del y. बात को समझते रहिएगा, हाँ। तो जेड प्लस ∆z क्या होगा बाबू, आ, एक साथ आ, आ, रियल पार्ट को एक साथ और इमेजिनरी पार्ट को हम लोग क्या करते हैं एक साथ लिख लेते हैं, हाँ, y प्लस डेल वाई। बात को समझते रहना है, हाँ, कि आखिर हम z प्लस ∆z क्यों निकाले हैं, क्योंकि हमको यहाँ पर इसकी वैल्यू चाहिए, ठीक है। f ऑफ जेड ऑलरेडी हम लोगों को मिला हुआ है, ठीक है। तो f of z plus del z का वैल्यू क्या हो जाएगा भाई बताइए। अब दोनों तरफ क्या है बाबू, फंक्शन लगा दिए, हाँ। तो अब क्या, ये देखो ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट आप समझ रहे हो क्या करना है, एक्स और वाई है, हाँ।
यहाँ से समझना है हाँ कि जैसे f ऑफ जेड और f, ये जो फंक्शन है, ये फंक्शन बेसिकली जो हमारा मेन फंक्शन है यही है ना। तो अब आप इसको देखिए हम लोग कैसे लिख सकते हैं, u of main function तो यही है, है ना, x plus del x comma हाँ y प्लस डेल वाई, बात समझ रहे हो, plus iota v x plus del x comma y plus del y. ठीक है, चलो इसी पार्ट को इधर से अब हम लोग लिखते हैं। ठीक है, सारा काम एकदम आराम आराम से करना है, इसमें जहां हड़बड़ाओगे सब बर्बाद हो जाएगा। ठीक है, सिंपली अब इस f ऑफ, अ, जेड प्लस इसकी वैल्यू आपको पता है और इसकी भी वैल्यू आपको पता है, तो हम लोग इस वाले फंक्शन में पुट कर देंगे कि नहीं कर देंगे, बताइए आप ही। चलिए पुट कर देते हैं, limit ∆z tends to zero है ना, तो इसकी वैल्यू आराम से लिखो है ना, अलग अलग करके। यू, यू क्या है बताओ, x plus del x comma y plus del y, बात को समझते रहना है, है ना, plus iota v x plus del x comma y plus del y है ना। तो चलो इसको थोड़ा बीच में लाते हैं, हाँ चलो यहाँ तक ठीक है भाई। Del x del y plus del y, ये इसका f(z का हो गया, f z plus del z का हो गया है ना, ये इसको बंद कर दो। फिर अब माइनस लिख लो, किसका, f(z का फंक्शन का वैल्यू लिख लो, u of x comma y plus iota v x comma y, कितना आसान सा चीज है, और डिवाइडेड बाई Del x. अभी तक हम लोग किए क्या है, किए क्या है बताइए आप ही। एक हमको ये डिफ, ये सिंपली अगर आपको याद हो भाई, देखिए ये कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है। अगर आपको डिफरेंशिएशन याद है, मान लीजिए कि कोई फंक्शन f होता था, उसको हमको x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है तो df by D x लिखते हैं उसको, है ना। इसी को हम लोग f डैश एक्स भी लिखा करते हैं, और f डैश एक्स को अगर हम लोग लिमिट वाले, अ, तरीके से लिखें तो ये nothing but x plus h, h क्या है, थोड़ा सा आगे का value, right, f of h divided by h. तो ये तो नॉर्मल डिफरेंशिएशन का फंक्शन है फ्रेंड्स, राइट, है ना। <clears throat> तो यही चीज हम लोग यहाँ पे लिखे हुए हैं। इस फंक्शन को थोड़ा सा आगे माइनस जो h वाला था सो एकदम अगर इसको और इसको मिलाएं तो बहुत ज्यादा अंतर नहीं होगा इसका, ठीक है। देखिए तो उसी फंक्शन सेम एग्जैक्टली यहाँ पे h के को क्या रिप्लेस किया है, ∆z, हम्म, एक्स नहीं फ्रेंड्स, यहाँ z होगा, हाँ, क्योंकि हम लोग सारा काम z के रिस्पेक्ट में अभी कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको ये चीजें समझनी पड़ेंगी, है ना, कितने अच्छे से हो। अच्छा अब क्या है, अगर आपको ये सारा चीज अगर लिखने का, लिखने से क्या होगा कि आपको नंबर ज्यादा मिलेगा, नहीं तो आप ये वाला चीज लिख के डायरेक्ट ये लाइन पे भी आ सकते हैं। क्यों, आपको बस ये याद रखना है कि ये जो, ये तो, ये चीज तो आपको याद रखना इसलिए क्योंकि ये डिफरेंशिएशन का है, ये तो याद रखने की कोई बात ही नहीं है। तो जो फंक्शन की वैल्यू जो आपको मैंने ऊपर में लिखवाई है, ऊपर वा-, ऊपर में जो हम लिखवाए हैं, देखिए यू एक्स वाई और आई वी एक्स ऑफ वाई, तो उसमें क्या करना है, एक्स के जगह एक्स प्लस डेल एक्स और वाई के जगह, अ, वाई प्लस डेल वाई कर देना है। तो हमारा क्या हो जाएगा, ये तैयार हो जाएगा। इतना मन नहीं है तो नहीं लिखना, है ना, हम बार बार बोल रहे हैं ये चीज, ठीक है। मन करे तो ये वाला चीज छोड़ सकते हो, ये थोड़ा ज्यादा कंफ्यूजिंग हो सकता है आपके लिए, लेकिन बाकी आप भी लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत का बात नहीं है। चलो अब हम लोग क्या करते हैं, केस वन हमारा आ जाएगा यहाँ से, यहाँ से हम लोग क्या कर लेंगे, केस वन, ठीक है। चलो हम लोग क्या करेंगे, move along with x axis, आपका आंसर अब आना शुरू हो जाएगा।
ठीक है, एक हमारा एक्स एक्सिस है, एक वाई एक्सिस है, मान लो। अब हम एक्स एक्सिस के तरफ मूव कर रहे हैं तो इसका क्या मतलब है, यहाँ देखो हर पॉइंट पे वाई का वैल्यू सेम होगा कि नहीं होगा, हमको बताओ। वाई का वैल्यू मान लो कि यहाँ पे अगर पाँच यूनिट है, है ना, तो यहाँ पे भी पाँच है, यहाँ पे भी पाँच है, यहाँ इवन कितना भी क्लोज पॉइंट ले लो वहाँ पे वाई की वैल्यू पाँच होगी। तो वाई की पाँच वैल्यू होगी मतलब डेल वाई का वैल्यू जीरो हो जाएगा कि नहीं। डेल वाई मतलब क्या, change in y, change in y. जब सब का जगह पाँच ही है तो चेंज तो कुछ हुआ नहीं, तो डेल वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। तो अच्छा अभी आपको बताइए, बार बार हम इसलिए बोल रहे हैं सरकार कि अभी आप लोग को पढ़ाए हैं उधर डेल एक्स बराबर क्या होता है, ये जेड है ना, हाँ हाँ ये जेड है, तो इधर क्या हो जाएगा ∆z। हाँ अरे यार क्या हो गया, ∆z बराबर क्या बताओ भैया, del x plus iota del y, पहले से ही पता है ये चीज, हाँ है ना। तो <clears throat> डेल वाई हमारा क्या है, del z is equal to del y zero है, तो मतलब ∆z बराबर डेल एक्स। एक बात बताओ कि ∆z यहाँ पर क्या दिया हुआ है, टेंस टू जीरो, इसका मतलब डेल एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टेंस टू जीरो। तो जहां जहां डेल एक्स है वहां पर हम लोग, आ, ये डेल एक्स ∆z के जगह हम लोग डेल एक्स के फॉर्म में लिख सकते हैं when we are move towards the x axis, right. चलो या, यहाँ लिखें, ध्यान से समझते रहना भाई। हाँ चलो ये वाला जो चीज है उसके बाद हम लोग यहाँ पे बढ़ रहे हैं, हाँ यहाँ पे हम लोग बढ़ रहे हैं, आगे आ जाओ। चलो एफ डैश जेड बराबर क्या हो जाएगा, लिमिट जेड के जगह आपको पता है कि अब हम एक्स लिख सकते हैं, इसीलिए हमसे बार बार एक्स लिखा रहा था, क्योंकि माइंड में क्या था कि आगे चल के तो जेड को एक्स ही होना है, कोई नहीं। तो ऊपर में आ, ये देखो, एक तो ये फंक्शन जो है उसको याद रखना है u of x y plus i v of x y, और उसके साथ साथ एक ये चीज याद रख लेना है जेड एक्स आयोटा वाई। एक ये क्या है, एक नॉर्मल कॉम्प्लेक्स फंक्शन है और कुछ नहीं है ये, है ना। एक क्या है, एक जनरल कॉम्प्लेक्स फंक्शन है, ठीक है। तो कौन सा बड़ा चीज है उसको ध्यान में रखना, और वहां से एक ∆z निकाल लेंगे तो ∆z का क्या हो जाएगा, दोनों तरफ खाली एक्स और वाई के साथ डेल लग जाएगा और फंक्शन में वो वैल्यू को पुट कर देना है।
बस अभी तक हम कुछ किए हैं समझाने के अलावा, एक लाइन डिफरेंशिएशन वाला फॉर्मूला लिखने के अलावा नहीं हुआ है। चलिए, तो अब आपको पता है कि ∆z जो है सो डेल एक्स बन चुका है, है ना, ∆z जो है अब डेल एक्स बन चुका है और डेल वाई तो जीरो है when we are moving towards the x axis. तो दो चीज हमको पता चला, तो डेल वाई का तो कोनो काम अब है नहीं, है ना, डेल वाई का कोई काम है नहीं। थोड़ा सा इसको अगर हम ऊपर कर लेना तो सब कुछ सॉर्टेड हो जाएगा। चलो अब यहाँ देखो यार, ये वाला को इधर रहने दो, u है ना, x plus del x, x plus del x comma y लिख सकते हैं, क्योंकि डेल वाई तो जीरो हो जाएगा, iota v x plus del x और यहाँ पर भी y नॉर्मली हम लोग लिख लेंगे, राइट। चलो इधर आ जाओ, सेम हम लोग क्या कर लेंगे, सेम हम लोग भाई क्या कर लेंगे, हाँ तो अब यही चीज इसके साथ होगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। तो यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे, ये तो जो है सो है ही u of x y plus iota v। एक तो ये फोटो के चक्कर में हम कंफ्यूज हो गए उधर की यहाँ पे क्या लिखा हुआ था। हाँ, मुझे लगा कि शायद ऊपर में मैंने ये फंक्शन लिखना छोड़ दिया था, ठीक है, लेकिन वो, वो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे भाई, एज इज उतार देंगे, ठीक है।
और डेल एक्स की जगह क्या हो जाएगा, अब इतना बड़ा के साथ डेल एक्स आ जाएगा, ठीक है। चलो y के जगह जीरो और x के डेल, डेल z के जगह डेल एक्स हम लोग पुट कर दिए हैं। हाँ चलो एफ डैश जेड बराबर, अब हम लोग क्या करेंगे कि इमेजिनरी को इमेजिनरी के साथ लिखेंगे और इमेजिनरी और इमेजिनरी को एक साथ और रियल और रियल को एक साथ। तो यहाँ रियल क्या है, यू है, और इमेजिनरी क्या है, भी है। तो चलो इसको हम लोग एक साथ लिख लेते हैं, u of x plus del x comma y, कौन कौन सा है, ये, ये और ये एक साथ लिखाएगा, है ना। चलो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus u of x comma y, और ये जब डेल जेड है तो इसको हम लोग अलग से भी डेल एक्स लिख सकते हैं ना, limit del x tends to zero. हम लोग क्या कर रहे हैं, बस लिमिट को भी अलग अलग कर रहे हैं, राइट, लिमिट को भी अलग अलग कर रहे हैं। ये सब नॉर्मल आपको 11 में भी ये सब चीज़ें पढ़ना था, अगर कोई जेईई मेंस ये सब का अगर प्रिपरेशन किया होगा तो, है ना, कि लिमिट भी अलग अलग आ जाता है। इवन ट्वेल्थ में भी है, not for the competitive examination only. हाँ तो ये क्या है, इधर आ जाएगा बस। तो इमेजिनरी पार्ट कौन कौन सा है, देखो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले हमारा आयोटा कॉमन हो जाएगा, तो आयोटा को साइड कर दो। हाँ आयोटा को साइड कर दो। हाँ तो माइनस तो इसमें भी है बाबू, है ना, एग्जैक्टली सेम कंडीशन आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे तो प्लस रहने ही दो, आ, क्यों, आ, ठीक है, जो माइनस है तो वो बीच में चला जाएगा, है ना। तो यहाँ पर क्या हम लोग लिख लेंगे, v x plus del x comma y minus v of x comma y, ठीक है, ठीक है, और डेल एक्स तो नीचे में रहेगा ही। बात को समझते रहना है। अब देखो भाई, अभी हम जस्ट ऊपर में बताए हैं, अगर इसको बहुत ध्यान से देखोगे तो it is nothing but the formula of a differentiation, ये वाला, ठीक है। एक फंक्शन को ठीक है, एक फंक्शन को उसके जस्ट एक स्टेप ज़्यादा पे, अ, सेम फंक्शन को लिखना, दोनों को डिवाइड करना with respect to the change, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, d u by d x, ठीक है, सिंपली, ठीक है। तो f z dash f, f dash z is equal to क्या हो जाएगा, ये क्या है, सिंपली you वाले फंक्शन का विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एक डिफरेंशिएशन है, ठीक है। तो d u by d x इसको लिख सकते हैं। उसी तरह से यहाँ क्या हो जाएगा, आयोटा डी, ये किसका रिस्पेक्ट है, भी का थोड़ा सा एक्स रिस्पेक्ट, एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट में ज्यादा माइनस उस फंक्शन को घटा देना है डिवाइडेड बाय चेंज, सिंपली ये वाला देखो, एक फंक्शन लिए, फंक्शन को थोड़ा सा आगे बढ़ाएँ और उस फंक्शन का वैल्यू लेके फिर सेम फंक्शन यहाँ एच ही है और डिवाइडेड बाय चेंज, और यहाँ h is nothing but h को हम लोग यहाँ पे डेल्टा एक्स या चेंज से डिनोट कर सकते हैं, चेंज मतलब वेरी स्मॉल चेंज, राइट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये d v by d x. तो यहाँ से हमको पता चल गया ये क्या है, इसको हम लोग इक्वेशन नंबर ए मान लो। ये कब है, when with respect to x. आगे चलिए अब, चलो अब हम लोग क्या करेंगे, विथ रिस्पेक्ट टू वाई वाला काम कर लेते हैं। विथ रिस्पेक्ट टू वाई वाला काम कर लेते हैं। अब विथ रिस्पेक्ट टू वाई वाला काम कर लेते हैं। तो वाई वाला काम करोगे तो अब क्या होगा, ध्यान से समझिए, अब कुछ नहीं करना है, सेम है। अगर आप मेरा प्रीवियस वीडियो देखी होइएगा तो डिफरेंशिएशन का एक बहुत अच्छा ये इस चीज़ का ये डिफरेंशियल कैलकुलस ये सब का है कि विथ रिस्पेक्ट टू एक्स करो, वाई करो, जेड करो, बस थोड़ा सा लॉजिकल डिफरेंस होगा और काम खत्म, है ना। तो विथ रिस्पेक्ट टू वाई मतलब क्या है, देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, तो वाई के रिस्पेक्ट में ये मूव कर रहा है, एक तो टेढ़ा सा लाइन आ गया, ये वाई के अथी में, वाई के, वाई एक्सिस के रेफरेंस में ये मूव कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखना जरा यार, इस हर एक पॉइंट पर x का वैल्यू सेम होगा कि नहीं होगा, बताइएगा जरा। मान लो कि ये लेंथ अगर दो है, है ना, तो हर जगह दो होगा कि नहीं होगा, हर जगह दो होगा। इसका मतलब डेल एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना। और फिर ये वाला फॉर्मूला आपको पता ही है, ठीक है, आपको पता ही है कि del z is equal to del z is equal to del x plus iota del y. ठीक है, तो डेल एक्स बराबर क्या हो जाएगा, zero plus iota del y. ठीक है, तो डेल जेड बराबर क्या हो जाएगा, आयोटा डेल वाई। बात समझ में आ रहा है आपको? तो एक चीज बस हमको समझाइए आप, ठीक है। अब अगर हम ये कहें आपको कि यहाँ तक सब चीज तो सेम है एफ डैश जेड में, ठीक है, ये, ये, ये वाला लाइन, सॉरी ऊपर में जो मेन वाला जो लिखे हैं ये यहाँ तक तो आपको ये वाला, अ, देखो विथ रिस्पेक्ट टू वाई में बस अंतर क्या होगा हम आपको समझा देते हैं, ध्यान से समझने वाली बात है। हाँ, यहाँ पर जो बाबू आपका डेल ऊपर में क्या हो जा रहा था, ध्यान से देखो, बस यहीं पे डिफरेंस है। हाँ, यहाँ पे क्या हो रहा था कि डेल एक्स डेल जेड बराबर डेल एक्स हो जा रहा था, तो हम यहाँ पर डेल एक्स डायरेक्ट डाल दिए और ये डिफ्रेंसिएशन में बन गया है ना। और लेकिन जब विथ रिस्पेक्ट टू वाई होगा तो कैसे लिखेंगे, ध्यान से देखना, हाँ ध्यान से देखना भाई, एफ डैश जेड बराबर कैसे लिखेंगे, ऊपर वाला देखो लिमिट डेल एक्स के जगह आपको पता है कि वाई हो जाना है। हाँ, अब देखो u x plus del x मतलब क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक्स नहीं, आ, डेल एक्स तो जीरो है, लेकिन वाई में डेल वाई बचा रह जाएगा, राइट। उसी तरह से इसमें तो कोई फर्क होना नहीं है, डिवाइडेड बाई डेल वाई। तो सिर्फ ये वाला लाइन आप लोग को लिखना होगा, ठीक है, बात को समझते रहिएगा।
अब बाबू यहाँ पर जो ∆z हटा है तो यहाँ पर क्या लेके आ गया था, ये आयोटा डेल वाई लेके आ गया था। तो यहाँ पर x के जगह, यहाँ डेल एक्स नहीं लिख के क्या लिखेंगे, आयोटा डेल वाई, क्योंकि आप ये समझिए कि ये x किसके रेस्पेक्ट में आया है, z के जगह पर आया है। जब डेल वाई जीरो था तो ये भी z के जगह पर आई डेल वाई आएगा जब x जीरो रहेगा, ऐसे समझना है, है ना। ये नहीं कि सीधे x के जगह y पुट कर देंगे या बात बन जाएगा, ठीक है। ठीक है, और उसी तरह से क्या हो जाएगा, सेम यहाँ पर लिखो आयोटा लिमिट, सब ऊपर के हिसाब से ही लिखना है। देखो ध्यान से देखो, यहाँ पे भी है, x प्लस डेल एक्स क्यों लिखेंगे भाई, क्योंकि अभी तो पता है कि डेल एक्स यहाँ पर जीरो रहेगा, यहाँ x रहेगा, यहाँ पर किसके रेस्पेक्ट में रहेगा, y के रेस्पेक्ट में सब रहेगा बढ़ा हुआ। भी x माइनस वाई में तो ये फंक्शन में तो कोई चेंज होना नहीं है। बाबू यहाँ पर x किसके जगह पे आया था, z के जगह पे, जब क्या था y जीरो था, लेकिन यहाँ पे क्या आ जाएगा आयोटा, इसका आयोटा कहाँ चला गया जी, लगता है वो मिटाते मिटाते इसका भी उड़ गया क्या, ठीक है, आयोटा डेल वाई। हाँ बात को समझते रहना है। तो भाई साहब अब हमको एक बात बताइए, देखिएगा फिर कुछ मिटे नहीं कभी कभी, हाँ बस आंसर आ चुका है, अब ज़्यादा टेंशन यहाँ बचा अब है नहीं। हाँ ठीक है, अब चलो देखो सिंपली क्या है ये, यहाँ पर आयोटा आ गया है, मतलब ये क्या हो जाएगा, इधर वन बाई आई लिख लेंगे। अब बाकी तो क्या हो जाएगा ये, अगर ये इधर चला गया मान लो यहाँ से, अगर आ, नहीं चलो इधर ही लिख दें फिर आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे ना, ठीक है। यहाँ पे आ गया तो ये बाकी फंक्शन फिर क्या दिखा रहा है, u का differentiation with respect to y, तो क्या हो जाएगा डी यू, है ना, u है ये, d u by d y plus ये क्या है, हाँ ये देखो आयोटा आयोटा यहाँ से कट जाएगा, राइट। तो ये क्या बचा देखो फिर, फिर ध्यान से, x का डिफरेंस, v का differentiation with respect to y, तो d v by d y, ठीक है, ये देख लो, ये देख लो आप, हाँ तो ये क्या हो जाएगा b, जब व्हेन, जब ये विथ रेस्पेक्ट टू वाई, कुछ ना कुछ तो हुआ है शायद, ये एक दो टेक्स्ट इधर उधर हो गया है। चलो दोनों तो भाई एफ जेड का ही है, तो when we compare A and B equation. क्या होगा भाई, ए और बी को हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर करा देंगे। और कंपेयर कैसे कराएँगे, real part to real, imaginary to imaginary, ठीक है। चलो देखो यार, ठीक है, तो यहाँ क्या है, ये वाला जो पार्ट है ये दोनों रियल पार्ट है एक दूसरे का, इसीलिए हमारा क्या हो जाएगा कि d u by d x is equal to d v by d y, ठीक है। C R equation one, C R equation two देख लो, ठीक है। इमेजिनरी पार्ट क्या है, अच्छा एक और चीज आपको बता दें, ठीक है, इमेजिनरी पार्ट ये दोनों है, है ना, चलो लिख लो। तो one by iota d u by d y is equal to D हम्म, और इधर का इमेजिनरी पार्ट क्या है, iota d v by d x, iota d v by d x, ठीक है। चलिए अब आपको पता है ना कि one by iota is nothing but the minus iota, तो d u by d y is equal to d v by d x. यहाँ पर आयोटा तो है ही, तो आयोटा से आयोटा चला गया, तो क्या बचा बताइए कि d v by d x is equal to क्या हो जाएगा, d u by d y. एक पार्ट ये और एक पार्ट ये, यही दोनों तो है सी आर इक्वेशन, है ना, C R equation one, C R equation two, यही आपका प्रूव्ड हो गया।
कितना आसानी से हो गया बताओ। देखो सिंपली डिफरेंशिएशन का ये वाला फॉर्मूला याद रखो, एक बार with respect to x limit की लिख लो, एक विथ रिस्पेक्ट टू वाई, और आ, ये समझना है कि विथ रिस्पेक्ट टू एक्स के केस में ये कंडीशन कैसे डिनोमिनेटर में पुट करना है, है ना, और विथ रिस्पेक्ट टू और वाई बात हो जाएगा खत्म। तो ये आपका जो है सो इक्वेशन हो गया। उम्मीद है कि आप लोग इस पे, इस वीडियो पे भी आपका प्यार बना रहेगा। और नेक्स्ट टॉपिक आप लोग सजेस्ट कीजिए, क्योंकि आ, मतलब बहुत आ, आ, मतलब आप अगर आपके हिसाब से आ, कौन सा बहुत ज़्यादा टॉपिक इम्पोर्टेंट है तो क्विकली हम लोग उस पर कवर करेंगे, फिर बाकी की जो टॉपिक है उसको हम लोग बाद में एक वीडियो में जल्दी जल्दी देख लेंगे, है ना। तो पहले इम्पोर्टेंट और वी वी आई क्यू कंप्लीट करना है हमें। चलिए, थैंक्स फॉर वॉचिंग, और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। Have a nice day, bye.